आन क्रिकेट नी रमत्ना म्यदान मा उत्री रहा छे त्यारे यां उपसीद गुजरात विदान सवाना माननी अध्यक्षी संकरवेच ओद्री साहिब नू बुखके दी अभिवादन करवा माटे मने ग्रह मंत्री श्री हर्ष संग्वी साहिब ने विननती करूछू सब्रत हम बुखके दी अभिवादन करवा माटे में गुजरात विदान सवाना माननी अध्यक्षी संकरवेच ओद्री साहिब नू बुखके आपी अने अभिवादन करूछू अभिवादन करवा माटे माने अध्यक्षी विकरिया साहिब ने पन विननती करूछू मानिय स्रे शंकरवेच ओद्री साहिब नू भुखके आपी अने अभिवादन करवा माटे माने कुश्ök भरिवेच अध्यक्षी फेणा मानी अध्यक्षी संकरवेच ओद्री साहिब नू अभिवादन करवा माटे मारी साथे बद्दै बोलवांचे जाई स्री राम जाई स्री राम भारत मदगे खुब खुब आभार पच्छी मानिया जी अस्पटेल साइब तमाम तरा सब्प्यस्त्रियोंने रामयन रुपीत करवानाच साइब इतियास मां प्रथम वार क्रिकेट ना मैदान मां जन्प्रती निद्यों आवयाच परन्तु एना मांटे आयोजन युवानों मांटे थाई रहुचे क्वैश्वी कोड़क मने युवानों रमत मांटे जागरुत थाई माने मुख्यमंत्री श्री भुपेंद्रभाई पटेल साइब अने माने मंत्री श्री हर्ष संगरी साइब ना प्रेश्ट प्रहत्नों राया चे त्यारे आजना स्वनीम गुज्रात एमले क्रिकेट लिग 2022 मा गुज्रात विधान समाना माननी अध्यक्ष श्री शंकरभाई चोधरी साहिब ने विदंती करूचू आपना प्रासंगी कुद्बोदन और टूनामेट ने सरुवाद करावा म माड़े माने श्री शंकरभाई साहिब ने विदंती करूचू प्रासंगी कुद्बोदन और टूनामेट ने खुली मुखवा माड़े माझे मुख्य मंतरी श्री आवे इतने हमनों स्वागत करें त्यां सुधी बंद राखे मैं तरो हूँ राज्य सरकार ने अभिनांदन आपीश के आपना मुख्य मंतरी श्री बुपेंदर भाई पटेल और रमत गमत मंतरी माने श्री और स्वाई संगवी इमने डिपर्मेंटे सरकारे अने विधान सबाना सवु माने दारस अभियस्त्रियों साथे अज सरस्मजानी टूना मेंटनू जे आयोजन कर्यूँच हूँ अज्यक्स तरीके खुब राजी पोहनू बहुँचू अने खास करीने ओल पाल्टी एमेले दिवस्टे आखो दिवस विधान सबानी कारे वाही एने प्रजा कल्यान माटे ना प्रश्णो तेना माटे नी कारे वाही आखो दिवस अने सांजे जारे क्वार्टर उपर एकला जाए तेना बदले बद्धा के इधरिंक साथे मलीने बले पाल्टी ओ अलग-अलग होई विस्तार अलग-अलग होई जिल्ला अलग-अलग होई परंतु खेल दीनिला भाव साथे यह किरकेट अमबा माटे नुझे आयोजन थायू ने मैं पार्टीशिपेट थाया उन्हें तमाम टीम ना मन्यधारा स्विस्तियों ने खोब-खोब अबेनन्दन आपूर्ट अने खास करीने रमता रमता गणुबदु शिखी शेका है एक बिजाना सद्गुणों ने वोड़की शेका है एक बिजानी जी खुब्योज यहने उज्यागर करीने एमा थी कहीं शिखी शेका है तो वो सरसा एक कार्यक्रम चे गुद्रात विदान सावाना दारा सभ्य तरीके गणा नाना आसे त्यारे पोतानू बजपन नी अंदर किरके ड्रम्या आसे अने गेप पड़ी गिये से अर त्यारे फरी पाचू बजपन पन जागरूत थसे गुजरात नी प्रजानी अंदर पन खास करीने यूथ छे एपन रमत गमत खेतरे आगड़ा भी शके अने गुजरात ना खेलाड़ी ओ आगड़ वदी अने गुजरात नू नाम रोसन करे तो मान्य धारा सभी इस्टी ओ जारे रमत ना मैदान नी अंदर आवता हो से त्या ओं तमाम माने मंत्रिश्णी ओ, राजय सरकारना, माने धारा सभी स्टी ओ, तमामने रधै पुर्वक ना खुब अभिनंदना आपोचू, क्याकि टीम बनावी ने सवार्थी सांस सुधी एक एक मंत्रिष्टे जे प्रमाणे जवाब आपता होई चे जे प्रमाणे पोता नू काम करता होई अंदर सी संतोस ताय राजी पोताय अने हत्यारे फरी पाचा मारी जेमत गेर जवाने बदले सिधा अजे मैदान सुधिये यह पोचाँ यह तमाम धारासब्यस्रियोने अने मंत्रिस्रियोने पड़न अभिननदन त्ये शिवाई विधान सबानुस्ताइप प्रेश ना मिडियाना मित्रो और बाकिप्म बधा जי इन्वल्द थईने आप्णू गुजरात आगडवदे आपणू गुजरात एक छे अने गुजरात तमाम छेत्रे आगण वदे तेवू मिडियाना मित्रों होई सचीवालाई नो जे स्टाब छे ते दिकारी गरण होई अर तमाम ने उन रदे पुर्वक ना अभिनंदन अने सुबकाम नाओ पाठवुचू जित्छे गुजरात रम्शे गुजरात एद नारा साथे पुना आप सवने रदेती कोब-कोब शुबकाम नाओ धन्यवाद तो आजे आपड़ी पहली टूर्नामेंट नी पहली मैज आजे रम्वा जैरिया छे आपड़े टीम बनास तैयार टीम वैस्वमेत्री तैयार आएक उत्तम विचार जोडे गुजरात नी विविद नदियोना नाम थी अलग-अलग टीमों बनावों मावी छे दरेक टीम मां तमाम उमरना धारा सब्योंनों समावेस करवों मावी छे दरेक टीम नी अंदर वाईस केप्टन तरीके महिला धारा सब्यानों समावेश करवा मा आवियो छे अने आजे एक एक प्लियर एक एक टीम नी अंदर महिला धारा सब्या तरीके क्रिकेटर तरीके जारे ग्राउंड मा उतरवाना छे त्यारे एक-एक भाईोंने सर्मावे ए प्रकारे बेटिंग करवानी तैयारी हो जोड़े अमारी बहनों आजे तैयार छे आ सीरीज मां विदान सबाना भी विविद अधिकारियों, करमचारियों ये लोकोनी जे क्रिकेट नी टीम छे एमाथी भी एक-एक भेबे खिलाडियों दरेक टीम नी अंदर समावेस करवाम आवियो छे जेना ठकी विदान सबाने जन प्रतिनी दिनों जे समन्वई छे, जे विशयोंनी चर्चा छे, विशयोंनी चर्चा जोड़े-जोडे एक टीम स्पिरिट नी भावना कैरिते जागरुत था ये प्रकार नो प्रहत्न आट टूर्नामेंट थकी करवा मा आवियो छे उन आदर निया स्पिकर स्री संकरवाई चोधरी सहेब नो विदान सबाना सव धारासब्य वती आबार मानवा मांगो छे एमने आ टूर्नामेंट ने लिली जंडिया पी विदान सबावती आ टूर्नामेंट नो आयोजन करवा मा वियो गुजरात ना विदान सबाना धारासब्य श्रियो जे सवारती सांज सुधी विविद प्रस्नुमा विविद राजकी आटिका आटिपन नी मांखो दिवस जारे निकलतो हो इत्यारे रात रे तमाम खिलाडी ओ एक साथे मलीने एक टीम तरीके आजे बनास अने वैश्वमित्री बले अलग-अलग टीम नी अंदर आई यां क्रिकेट रमी रही चे परंतु टीम गुजरात तरीके प्रदेशन कही रित थाई सके तेनों उत्तम उधारन पूर निकला मह फिधारी और याजे लिधा शमास अने वैश्वमित्री ओंने टूर्नामेंट माटे तमामं प्रकार नी व्योस्ताओ करवी में生चे और राज्यके शरकारकार ने तमां विभाग उद्वारा व्योस्ताओ करवी लिवां मावी आप व्योस्ताओ जोड़े एक परिवार नी भावना जागे ते माटे स्पिकर्स है बे आट टूर्णामेंट नी आयोजन जारे करी वही त्यारे आपड़े सव लोको पोत्पोता ना परिवार साथे दरेक मैच नी अंदर यां हाजर रही है अमारा भिकु सिंग जी भिकु सिंग जी किटला वर यारुम मातुरर टीम स्पीरिटक्त नी भावना जागरुद करो आमाटे करिऊ एममारा लविंग जी, एमने अलाग अधा धा झाज जा जा जे हमनी बी बॉलिंग जो अमल से लविंग जी हात उचा करो हमारा मास्टर ब्लास्टर प्लेयर डिकस्वामी क्यां प्लियर तमने कोई मां सचिन टेंडूल कर देखा से कोई मां वीवीएस लक्षवन देखा से कोई मां विनोथ कामली देखा से और अजी तो हमरा शीव शीव पभूबा भी रहा है हमारा काना भाई एमनी बॉलिंग के ला वर्से बेट वार स्टम्प पर आई वी आजे पोते ह चोकी गया कि मैं अटला वर्से बॉल नहीं कि पहली वार जीवन मा स्टम्प पर बॉल पईड़ी मारे ताहिम के वारो पड़ी क्यों भाई आजे आ उत्तम उदारन एक स्रेस्ट दाख लो गुजरात नी विदान सबार एक टीम गुजरात तरीके जारे आक रिकेट और नी शरुवात थवा जाई रही जै त्यारे गुजरात ना आपना लोक प्रिय मुख्यमंतरी श्री भुपेंदरभाई पटेल अने खास आपना स्पिकर साहीब बेव साथे मली ने आजे आट टूर्नामेंट नी शरुवात करावा जाई रही आजे आट टूर्नामेंट रहकी तमाम धारा सभ्यस्री और कोई धहरा सभ्यस्री पंचमाल ती ochता से कोई कच्च ती आूतों से कोई दक्षिन गुजरा नावल्सार ती आूतों से कोई बना चट कट How to 화bu प्रिवार जन्र्ड जोड़े जरूर थी ही आउसो आउतु होसे अगर आप पोत्पोताना परिवार जन्र जोड़ जरूर थी आउसो तो तमाम लोको एक बिजानी रीती जाती कई प्रकारे एक लोको नू भोजन होई चे एक बिजानी अलग अलग परंपराओ जानवानों आपने उत्तम एक सारामा सारो आपना सव पासे एक प् आपनी जोड़े मैच रमवाना छे अने मैच मां भले खूब सरल स्ववावना छे बले हम्मेसा तमाम लोकों नी सेवा करवा माटे हम्मेसा उपलब्द होई छे परंतु मैच नी अंदर एमनी बैटिंग नो भी चगो चोगो जो आप सव लोकों ने एक मौकों मलवानों छे आधर निया मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्रवाई पटेल साहिब आधर निया स्पिकर साहिब नो आई खूब खूब स्वागत करूँ छो खुबको बाफार मनिय स्री हर्श संग्वी साहिब आपनो गुजरात रवन्गमक्षेत्रे स्रेष्ट रीते विश्वमा नामना मेडवे ये माटे थाई अने राष्टियने अंतरराष्टियों वलकप्राफ्ट थाए माटे मान्य मुख्यमंत्री स्री भुपेंद्रवाई पटेल साहिब आजनी टूनामेट मां उपस्ती चे त्यारे बुख्येती आपनों अभिवादन करवा माटे जरात राजना मान्य मंत्री स्री हर्श विननती करूछू अने जेयस पटल साहिब ने पण विननती करूछू रामयाण नी बुख्ती मानिय मुख्यमंत्री श्री उपिंद्रभाई पटल साहिब नू अभिवादन करवा माटे गुजरात एमले क्रिकेट लिग 2022-23 नू आजे प्रारम थही रहे हो छे त्यारे मुख्यमंत्री मानिय श्री भुपिंद्रभाई पटल साहिब ने विननती करूछू आजना कारीक्रम मा अपना प्रियरक उद्भधन माटे अने साथे साथे टुनामेंट ने खुली मुक्वा माटे मा भारती ना जैनात्ती आपने आउकारिये चे भारत मादागे स्वायनीम गुजरात अने साथे बैलन्स राकिया जैना गुजरात गणू बदू जीवन माँ पहली बखत आउतू आई ना पर मानसमों सबाव चेक छोड़े नहीं परची खबर पड़े कि आमाँ खोटू पकड़े ही उचे खोट सारी रीते रमत गमत हम रम्मे बदाने एक करतू होई चे एले खोट सारी रीते अमारी भावना अथी के बही बता जितला दारा सब्यों चे बदाए रम्मे खोट सारी रीते आनन धी लीग रमाए एवी खोट सुबेच चाओ पाठू चे खोट कुब आभार साहिब हावे डॉक्टर अर्जुन सी राणा साहिब ने विन्नती करू चू मने मुक्यमत्री श्री भुपेंदरवाई पठेल साहिब मने श्री शंकरवाई चोधरी साहिब मने श्री हर्शंगवी साहिब साथे खिलाडियों नो फरीचे करावशे डॉक्टर अर्जुन सी राणा साहिब अने त्यार पची टॉस एक कि आर चाहिए जिल्ला ने जिया थेख़् आख्ष्ण इन खिल साहिए जो आज जो ने बड़ियों से जिल्ला आ जेएख़् मने श्री आप आग्यार आणा बार्टैर नेर गें विन्नती भुप कर दो जो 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 अजना दिवस्ति प्रथम मेंचमा बनास अने विश्वामित्री टीम पशी तापी अने बादर अने सरस्वती अने स्यत्रून जी डक्टर अर्जुन से नाना साइब ने विननती करूछू के मने मक्यमंत्री श्री वेंद्रवी पठल साइब विश्राद विदान सबाद देक्षो मानिया स्रेशन करवेच अधरी साहिब ने मने रमद्गमत्री वाने सांस्तुदिक प्रभुत्तियों ने ग्रह मत्री श्री हर्स अंग्वी साहिब साथे खिलाडियों नी टॉस नी संपन कराऊ से कि अधरी क्रिकट लीग 2022 सीजन वन में आप सभी का जैस पड़ेल क्रिकट ग्राउंड को गांधी नगर से स्वागत है और गुजरात के इत्यास में यह पेर्दी बार सभी विदायक मंत्री मिलकर स्वाणिम गुजरात एमले क्रिकट लीग खेलेंगे और आज का पहला मैच टीम बना तीम विश्वा मिच में खेलेगा और इसमेट बीच मेदान पर चल रही है तोस्ट चीतियों से तालियों सादे वदाविये विश्वा मिद्री टीम ने गुजरात स्वाणिम गुजरात एक रिकट लीग दोजार इस्टेविस का पहला मैच टीम बना तो कुछी देर में शुरू होगा और सभी स्वागते जैस परेल क्रिकेट ग्राउंड को बागा देने गर का यह खुशुरा दर्स यह मनमोहक मैदान और अगले कुछ दिनल तक चलेगा क्रिकेट का महाकुम इस स्वाणिम गुजरात एम एले क्रिकेट लीग दोजार पावीश स्थेवीश सीजन वन के अंदर गड़ एक बाफिर आप सब्सक्राइब कि अच्छी जाएंगे पहला मैच टीम बनास टीम वीस्वा मित्री की बीच में होगा दूसरा मैच टीम तापी और टीम भादर की बीच और तीसरा मैच टीम सरस्वती और टीम सेत्रुन जी की बीच तो आप सभी की जानकरी के लिए हम बता दे हमारी पावन पवित्र नदियों के नाम पर सभी और जीस टूनामेंट में माननिय मंतरी सीरी खेलेंगे और क्रिकेट का महाकूम चलेगा जेस पड़ेल क्रिकेट ग्राउंड पर अगले कुछ दिनों तक स्वानिम गुजराथ एमेले क्रिकेट लीग दोजार बावीस देविस के अंतर आप सभी का स्वागत है और खुछी दियर में लाइव एक तम लियाच चलेंगे आप सभी क्रिकेट ग्राउंड टीम बनास और जैसे ही मैच्च शुरू होगा स्वानिम गुजराथ एमेले क्रिकेट टूनामेंट नहवे एक शाणों मा प्रारम थाई रहोचे मन ये मुख्यमंत्र श्वीपु पेंद्रभाई पडल साहे द्वारा बॉलिंग करवा मा आवी रहीचे ये वे प्राई टूनामेंट ये रहीचे हलो आप सभी की जानकरे के लिए बता दे स्वानिम गुजराथ क्रिकेट दोजार बावीश्ट आई एक्षन आप घर बेटे या मैदान पर पी आप गुजराथ स्पोर्ट्स और डियो गुजराथ की जो हलो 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 प्राइब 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 आन थाई रहा हूछे समगरा वीश्व अ तुनामेटने न हाडि रहा हूछे पॉर ओधार्वी पॉर्ण अब दो नहीं न स्पॉर्ट ऑथरिटी अब गुजरात ने आपिश्एल यूटुब चेनल ना मार्फदे जीवण प्रसारण थाई रहे उचे समगर वीश्व अट्टुनामेट ने निहाडी रहे उच्छे हालो हालो तो ज्ये पटेल क्रिकेट ग्रावी जेशू बनने तीमना जे तीमनी बैटिंग छे ते तीमना खेलाड़ियो पन प्यवेलियन मा वी जर्षे और जेमनी फिल्डिंग छे ते हवे तियां कुठवाई जर्षे बाकीना बद्धाज मित्रों बारावी जर्षे एंपायर अने खेलाडी योज मैदानवा रेशे भी विननती धन्यवाद हलो तो जेस पटेल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर से आप सबी का स्वानेम गुजरात एमले क्रिकेट लीग 2022 सीजन वन में स्वागत है और एमले क्रिकेट लीग सीजन वन का प्रारंबिक मुकाबला टीम बनास और टीम विश्वा मित्री के बीच में खेला जाएगा और स्पोर्ट्स और्थूरिटी ऑफ गुजरात की यूट्यूब चैनल पर आप इस मैच के लाइव एक्षन का आना सकते हैं जहां पर आप हो वहीं पर आप इस मैच के लाइव एक्षन का मज़ा ले सकते हैं कुछी तेर में टीम बनास और टीम विश्वा के बीच सुरू होगा पहला मुकाबला स्वानेम गुजरात है मेले क्रिकट लीग 2022-23 का एक बाप फिर आप सभी का स्वागत है लाइव एक्षन के साथ हम वापस ले चलेंगे आप सभी को जैस पंडेल क्रिकट ग्राउंड को बगांदी नेगर लेकिन वक्तों चुका है वापस स्टूडियो जाने का बहुत बहुत धन्यवाद हमार साथ जुड़ने के लिए आप सभी का झाल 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 करत कर दिए का झाल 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 मुवाया झाल मुवाद हम में पन्यव wärmy हम ड मोई झाल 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 तो एक बापीर आप सभी का जेस्ट परेल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर से स्वागत है सोनेम गुजरात एमले क्रिकेट लीग जोजर बावी स्टीजन वन का प्रारंबिक मुकाबला शुरू हरे जा रहा है टीम बना सोर टीम विश्वा मेत्री के बीच में कप्तान ने टाव जीता और पहले बलेबाजी करने का फैसला किया है और दोन आपनिंग बलेबाजी समय बीच मैदान पर कि पहुंच चुके हैं और टीम बनास पहले करेगी फिल्डिंग और यह सभी मैचिस दस ओवर्स के खेले जाएंगे तो पुना एक बापिर आप सभी का स्वागत है स्वानेम घुजरात एमेले क्रिकर लेग 2223 की शुरुआत इस ओवर के साथ कि यह पेरी बॉल सब्सक्राइब कर खेल द्याओ से फिल्डर वाँ पर और एक रण इस बीच कि अगा कि अगा तो अप्स्तम के बार गेंद और अपिल हुई जी हां कोड़ बैंड आउट तो इस प्रकार यह पहला विगेट का पदन दो ता हुआ टेम वेश्वामेटरी का तो टाउस जीता और पहले बैटिंग करने का फैसला किया और पहला विगेट इस समय किता हुआ टेम विश्वामेटरी का एक रन एक विखिट के नुक्सान पर टेम विश्वामेटरी यहां पर पदार विश्वामेटरी सभी महानुभव का हम स्वागत करते हैं स्वागत गुज्रात एम एले क्रिकेट लीग दोजार बावीश्वामेटरी का कि आवा अगा थानाव पॉप्स्नम के बार के एंद हवा में खिला लेकिन तरहां अगर बोल को कलेक कर लिया होता है लेकिन बहुत ही बढ़िया रनिंग विटिदेगेट बिलकुल सहीवक पर टेढ़ना पड़ा डेंजर जोन में दोड़ रहे थे समय मलेबाज पहुंच गए एक रन अप्सम के बहुत ज़्यादा बाहर वाइट बॉल ये पहला बोनस रन इस समय मनिश्वाग एंपर बोलिंग एंपर आगाजू आईस मैस के साथ टीम बनास टीम स्वामित्र के बीच स्वाणिम गुज्राते मेले क्रिकेट लीग कि दोजर बाविश टेविश सीजन वन और इस समय हवा बेखेला है लॉंग ऑन बाउंडर फिल्डर और यास बहुत ही बढ़िया कैच तो एक और विकेट का पतन तो बहुत ही बढ़िया शुरुआत बोलिंग के घरब बात करें टीम बनास की दो विकेट इस ओवर में गिर लेते हुए टीम विश्वामित्री के अच्छा कैच निरज भाई के द्वारा लॉंग ऑन बाउंडरी पर कुल बिलाकर तीन रन दो विकेट के नुक्सान पर टीम विश्वामित्री पर आप इस मैच के लाइव एक्षन का आननद उठा सकते हैं जहां पर आप हो यूटुब पर इस मैच के लाइव एक्षन का आप आननद उठा सकते हैं जेनती भाई पठेली समय नए बल्यबाज यह इस खुपसूरा जेस पड़िल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर के ओनर फिल फिलाला है बल्यबाजी के लिए और यहां पर एक और विकेट तो लगातार बार बार से लिब्रेशन का वाका टीम बराज के लिए तो बढ़िया बॉलिंग टीम बराज की बहुत ही जबता सुरुवात महज यह पहला ओवर चल रहा है तीन रन पर तीन विकेट गिर चुके हैं टीम विश्वामित्री की सुरुवात काफी नाजुग कि अलगे क्रिकेट टूनामेंट हार जीत के लिए लेकिन स्पिरिट के लिए इसका आयुजन किया गया है खेल भावना टीम स्पिरिट एक दूसरे के करीब आने का फिटनेस के लिए और इतना व्यास्त शिड्यूल रहता है इन सभी मान्य विधायक मान्य मंत्रियों का तो उसमें से थोड़ा सा इस क्रिकेट के जरीए एक अलग अन्वा होता है तो एक ओवर के बाद तीन रन तीम विकेट के नुक्सान पर टीम विश्वामित्री अच्छी बात यह स्वानेम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग 2022 की कि जोवी टीम इस टूनामेंट में हिस्सा ले रही है उन सभी के नाम हमारे गुजरात की पावन पवीत्र नदियों पर टीम बनास की बढ़िया सुरुवात पहले और वे तीन रन तीन विकेट और इस समय हाला कि विकेट के उपर से गेंद गई है बाउंट्री लाइन के और आजित आगे जाती हुई टॉप एड लगा था कि जो भी दर्सक अभी अभी हमार साथ यूटूब पर या अभी भी मैदान पर आएं आप सभी की जानकरी के लिए बता दे कि टीम विश्वा मित्री के कप्तार ने टॉज जीता पहले बलेबाजी करने का फैसला किया कि हमीद भैठाकर फिलाल गेंदा जी में हस्मुकबाई पटेल अस्ट्राइक पर कनिया लाल भाई कि सोरी इस समय नॉन स्टैकर एंपर अप्स्टम के बार इस समय पॉइंट और कवर पॉइंट के बीच में से खेलने का प्रयास उचालता परियाप्त रूम नहीं मिला डॉट बॉल अच्छी सुरुवात अमिद बैठाकर की दौरब तक तीन बोल में एक रनाया है अच्छा कनेक्ट बहुत ही बढ़िया शॉट लेकिन हवा में खेला और फिल्डर वहां पर शॉट कवर पर कोई गलती नहीं की बिल्कुल आसान कैच और यह चौथा विकेट किता हुआ टेम विश्वा पितरीगा कोई सिक बाई वेकरिया के दौरब बिल्कुल सिंपल आसान और लोली पॉप कैच तो बड़िया शुर्वात टीम बनाशकी पहले ओवर में तीन रण तीन विकेट इस पूर विकेट कुल बिलाकर चार विकेट का पतन हुचुका है चका चोंद रोशनी से जगमगता हुआ ये खुप सुरत दर्शनीय मनमोक मन भावनती सुन्दर जेस पडेल क्रिकेट ग्राउन जहां से आप स्वर्णेम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग 2022-23 के लाइव एक्षन का आनन्द उठा रहे हैं एडी स्क्रीन पर भी स्पष्ट लाइव टेलिकास्ट स्पॉर्ट्स ऑथरूडी ऑफ गुजरात की यूट्यूब चैनल पर भी आप इस मैच के घर बैठे या मैदान के किसी भी हिस्ते में आप करिप से मैच को देख सकते हैं कि उन्हें एक बाप फिर आप सभी का मैं दीपक चवान स्वागत करता हूं चिराग भाई मोरी आये नहीं बले बाद जे समय कि स्ट्राइप पर लेक्ष्टम के बार गेंड़ वाइड बॉल का इसारा मनी स्वाग एंपार बोलिंग एंपर कि अच्वाइब को इस समय को खेलना चाहते थे स्क्राइब के ओपर से अपील हुई यह जोड़दार और जी हां यस इस अपील के साथ मैं सामत तो यह दूसरा विकेट अम इठाकर गेल ना इस ओवर में तो क्या गजब की शिरुवात टीम बनाशकी एक के बाद एक निमित अंतर में विकेट गवाता हुआ टीम विश्वा मित्री कि पांच रन पर पांच विकेट दूसरा ओवर चल रहा है और क्या वेतरिन आगाज हुआ है क्या बढ़िया सुरुवात हुई है स्वार नेम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग 2022-23 की एक बाद फिर रीपले में आप देख सकते हैं जी हाँ बिल्कुल सिंपल कैच इस समय विकेट कीपर के द्वारा अपिल हुई जोड़दार और इस टीम आउट हुचुकी है स्कोर अभी डबल फिगर में पहुचा भी नहीं है टीम बनास एक बोल बाकी अभी भी इस दूसरे ओवर की एक सिलिप इस तमें रखी है कप्तान ने एक फिल्टर है पॉइंट पर कवर सर्कल के अंदर मिड़ अप सर्कल के अंदर सोट एक्ष्ट्रा कवर काफी उपर अच्छी बॉल समबर कर खेला स्लोवर डिलेवरी और अच्छा ओवर अमीद बैठाकर का और कुल मिलाकर दो ओवर के बाद पांच रन पांच जुकेट के नुक्सान पर टीम विश्वा मित्री का स्कोर गुजरात के इत्यास में पहली बार स्वानेम गुजरात ML क्रिकेट लीग 2022 सीजन वन का आयोजन किया गया है पहली बार मंत्री भी खेलेंगे विधायक भी खेलेंगे और अच्छी सोच इस समय राजी सरकार के अगर आप बाद करे हर जीत के लिए नहीं यह खेल यह खेलेंगे इस्पिर्ट के लिए यह खेलेंगे एक दूसरे के करीब आने के लिए और इस अब जल्दी खेल गए थे लॉग उन के उपर से खेलने का प्रेयास आपस्टम के बारे गेन और बले बाज खड़े-खड़े खेलना चाहते थे गेंद के करीब नहीं पहुंचे चेतन निसी जाला गेंदाजी में केपिटल सिटी एंड से दो पॉइंट एक चार का रंडेट इस समय चल रहा है लेक्स्टम पर इकेंदी खेलने का प्रयास था स्क्वेले के उपर से देखना गेंद बैट से लग कर गई या नहीं दूसरे रन के लिए जा रहे हैं यहां पर बले बाज और नॉन स्टैकर रन पर अगर थो जल्दी आए तो बात बनेगी और जी हाँ बात बन गई यहां पर एक और विकेट रन आउट की रूप में दोनों बले बाज करीब करीब एक जगह पर इखटा हो गए थे और यहां पर यह च्छटा विकेट गिरता हुआ तू चल और मैं आया जेसी स्टिती टीम विश्वा मित्री के लिए समय नजर आती हुई तो साथ रन बने टीम के छे विकेट गिर चुके हैं इसके बाद जो दूसरा मैच होगा आप सभी की जानकारी के लिए बता दे टीम तापी और टीम भादर की बीच में होगा और उसके बाद जो आज का अंती मैच है वो टीम सरस्वती और टीम सहत्रुन जी की बीच में होगा यह तीन मैच की शिड्यूल की जानकारी आप सभी दर्सकों के लिए मैदान के चारो और उपसीत क्रिकेट प्रेमी दर्सक परिवार के सदस्या अच्छी बॉली सबहें रुक कराई डिफेंस वी खेला तीसरा ओवर चल रहा है साथ रन तो एक बात है ते चेंज और पैस से समय पाटनर सी बननी बहुत जरूरी है टीम विश्वामित्री के लिए दस ओवर की मैच में कम सकम पचास साथ रन तो बनाने जरूरी लेकिन ये काम करेगा कौन क्योंकि छे टॉप और बले बाच आउट हो चुके हैं डगाउट में वापस लॉट चुके हैं और से गें को के लाचाती दिलोंगन के उपर से और बहुत ही कोपसी रस चॉड़ी समय पाइन लेकी दिशा में केला और बोल यहां पर इसमय बाउंटी लाइन के बाहर वन बाउंस चार रन और स्कोर्ट डबल फिगर में पाउंस आउगा टीम विश्वामित्री का तीन ओवर के बाद बारा रन छे विकेट के नुक्सान पर यह पहली वेलकम पाउंटरी टीम विश्वामित्री के लिए तो चार का रन डेट इसमय चल रहा है और यहां से अब यह भी साथ ओवर बाकी है एक दो बड़ी पार्टनर सी बनती है तो पचास साथ रन भी अगर बन जाते तो एक 15 टोटल का जाएगा 10 ओवर के मैच के इसाफ़ से तो बोलिंग में परिवर्तन इस्वर बाई पठेल के इंदाजी में राइट आम राउंड डिविकेट बैट का टॉप एड लगा और रन के लिए गए यहां पर फिल्टर काफी डीप थे वाइड और बढ़िया सौच चीश रमाए एक रन लेने में कामियाब तो एक इतियास रच दिया है राज्य सरकार ने यह पहली बार गुजरात के इतियास में विधायक धारासभ्यमंत्रों के लिए इतियास बना रहा है पूरे भारत वर्ष में इतियास बना रहा है पूरे विश्व में डंका बस्तावा हमारे गुजरात राज्य का और इस अमया सोट बाल बहुत ही बैजरे इनस बेंका और बाउंटरी के बहार इस समय एक एक जैन चार रण के लिए वन बाउंस और यह दूसरी बाउंटरी सुसरी इस निग बहुत भुद्रे बाढ़ी कर ended's stagger स्वामित्री 11 गेंदों पर 10 रन बनाकर नट आउट कि शोरी बहुत बढ़िया बैडिंग करते हुए कि एक मात्र बल्लेबाद जो डगबल अंकों में नट आउट और अब तक दोनों बाउंट्री लगी है कि यह उनके बल्ले से आई है और तेम विस्वामित्री के लिए वापसी करने का भरपूर प्रयास सिर्ट बोल एक बापि यह गगअन चूम भी साट और लगरा कि यह बोल सीदय बाउंट्री की बार जी है बहुत ही सादार सोट और यह गगअन चूम भी सिर्ट श्रीक कनई अलाल कि सोरी के द्वारा दो बाउंट्री एक सिक्स अब तक आचुकी उनकी सिनिंग में चौथा ओवर चल रहा है तेविस पर छे टीम विश्वा में त्री ने वापसी की है कनई अलाल की सोरी की इस अक्रमक बैटिंग के कारण तेरा किसा पर सोला ने बना कर नट आउट 110 के करीब काउन का स्ट्राइक रेट अक्रमक मिजाज में अक्रमक तेवर अपनाते हुए कनई अलाल की सोरी एक बाफिर और एक स्टम पर गेहन देख बाफिर इस अमेक केहन को केला है फिल्डर बॉल के काफी दूर एक रन बॉल जैमिन पर गिरी सुरक्षित तस्तान पर सोनीम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग 2022-23 की एक बात तो ये भी अच्छी है कि हर टीम में एक महिला क्रिकेटर है और वो साथ में वाइस कैप्टन भी है तो ये बहुत अच्छी बात इस ट्यूनामेंट की और कुल मिलाकर चार ओवर के बाद 24 रन छे विकेट के नुक्सान पर टीम विश्वा मित्री का जो रन्डेट है बहुत तेजी के साथ में पहुंच चुका है छे रनों पर जो छे खार रन्डेट ही समय कल रहा है और बहुत बढ़िया कमबेक एक बाफिर इस गेंट को खिल दिया ओंसाइट पर और वन बाउंस के बाद बोल बाउंटरी के बार चार रन बहुत ही बढ़िया शॉट तो इस बाउंटरी के साथ करने लाकी सोरी पहुंच एकीस रन्ड पर नोट आउट ट्वेंटी एट पो सिक्स टीम विश्वामित्री का चार कमबेक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही इन स्तीती में वापस अब भाई पठेल फिलाल गेंदा जी में लेक्ष्टम के बाहर वाइट बॉल इसमें अब लेक्ष्टम के बार एक बार फिर इक इन वाइट बॉल इसमें यह दूसरा ओर उनका लेकिन अच्छी बात है कि अपने पहले ओर एए में तीन विकेट लिये थे बहुत ही बढ़िया शुरुवात दिलवाई थी टीम बना सको लेकिन अच्छी अच्छी बहुत बढ़िया कमबेक करवाते हुए समय टीम विश्वामित्री के लिए बहुत ही बहुत ही बैतरी इन उप्योगी पारी केलते हुए इस समय 16 गेंदो विकु सिंग जी परमार नोन स्ट्राइकर एंपर लेकिन फिलाल बढ़िया शॉट इस समय एक्ष्टा कवर की दिसा में खेला बोल जारे बाउंडरी लाइन के बाहर चार रन बढ़िया शॉट एक बाउंडरी कनया लाल किसोरी के द्वारा बैतरी इन शॉट ओप साइट प लेक्ष्टम पर गेन देख जब भी होती है बॉला बहुत जल्दी आता आ जाता है गेन क्लाइन में और यहां पर भी वन बाउंस बॉल डीप बैक और स्कुल एक बाउंडरी के बार चार रन के लिए और कुल मिलाकर अस्कोर पहुंचा इस समय 38 रन 38 पर 6 इस ओवर में अब तक कुल मिलाकर 15 रन आचुके तीन बाउंटरी दो वाईड और अच्छा ओवर हेल्थी ओवर चल रहा है यह जेकपोर्ट ओवर है यह बहुत ही मादपूर्ण ओवर टेम विश्वा में तरी के लिए जल्दी खेल गएते कनेहल अलकिसोरी वाईड बॉल लेक्ष्टम के बार गेन तीसरा वाईड इस ओवर में 39 पर 6 टीम विश्वा मित्री रन डेट साड़े आठ के करिप पहुंच गया एक समय दो का रन डेट था लेकिन पिछले दो ओवर से रन बन नहीं रहें रनों की बारिष हो रही है और ये बारिष में एक और बैत्री इन शौत हालाकि इसमय बॉल बाउंटरी के बार तो नहीं जाएगी क्योंकि ताकक थोड़ी सी कमी थी एक रन करने लाल किसोरी के लिए और काफी देर के बाद स्ट्राइक पर आये हैं समय बेकु सिंग जी परमार एक गेन पर एक रन बना करनोट आउट सो का उनका स्ट्राइक रेट कि चालीश रंच से विकेट के नुक्सान पर टेम विश्वा मेत्री कि परिवर्तन एक स्लिप लगा दी गई यह समय बेकु सिंग जी परमार के लिए तो कुल मिलाकर पांच ओवर का खेल समाप टेम विश्वा में तरीका और पांच ओवर के बाद चालीश रंग छे विकेट झालीश और टेम तो नीरजबाई गामित फिलाल गेंदबाजी में परिवर्तन ये पहला ओवर है नीरजबाई का केपिटल सिटी एंड से के बहुत ज़्यादा बाहर वाइड की रूप में ये बोनस रन विछले दो तीन ओरों से टीम विश्वा मित्री ने बहुत बढ़िया कमबेक किया और उसका सारा स्रे जाता है करे अलाल भाई की सोरी को बीस गेंदों पर तीस रन बनाकर नट आउट अच्छा सौटे इस अब है गगंचुम में सौट लॉंग ऑफ बाउंडरी के ऊपर से खेला और ये सांदार सेक्स इस समय लॉंग ऑफ की दिशा में करने लाल की सोरी के द्वारा ये दूसरा सेक्स उनकी इस इनिंग में वास्टर बलास्टर बल्लेबाजी ये आक्रमक बल्लेबाजी और च्छतिस रन पर पहुंचे करने लाल की सोरी हाला कि रन नहीं आया ये डॉट बॉल तो उचा सॉठ हवा में ओ ये बोल तो रेंज में थी और इसे आउट अप रेंज में भेज दिया इस समय कनेल आल की सोरी ने बहुत ही बहुत ही बैतरी इन सौट और ये गगन चुम्बी सीच्स एक पर फिर ये तीसरा सिक्स और ये लाल की सोली के द्वारा और क्या घजब की बैटिंग और इसे के साथ में टीम विश्वा मित्री के पचास रन पूरे कि और अस्कोट पहुंचा तीरपन रन फिप्टी थ्री पर सिक्स अच्छा कॉल रन के लिए बुलाया उन्होंने देको भाई देको सिंग जी परमार को और जी हाँ अच्छी रनिंग बिटिंदी गेट एक रन तीरा लिस्ट रन पर पहुंचे कने लाल की सोरी साथ रन दूर हाप सेंचुरी से तो कुल मिला कर 6 ओवर के बाद 54 रन छे विएट के नुकसान पर टीम विश्वा मित्री की जिस परकास शुरुआ तुई थी साथ रन पर छे विकेट गिर गए थे किसी ने सोचा भी नियुगा की किया टीम विश्वा मित्री पचास तक पहुंच पाई गिया नहीं लेकिन कने लाल की सोरी की बहुत ही आकरमक ताबर तो बल्लेबाजी ने नामुम्किन को मुम्किन कर दिखाया है और यही है क्रिकेट का कमाल और यही है क्रिकेट की लोग परिताख यही है क्रिकेट की अनिश्चिता तो सात्वा ओवर इस समय चल रहा है मनुवाई पठेले बोलिंग में लिफ्टाम ओर दिखेट लेक्स तंपर गेंद बढ़िया सौड इस समय और बोल जा रहे हैं फाइन लेक बाउंटरी की और पोसिस की फिल्टर ने बोल को रोकने की और रोकने में काम्याब भी हो गए बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग इस समय और रिफले में देख सकते हैं आप कितीनी बढ़िया यहां पर फिल्डिंग देखनों को मिलेती फाइन लेक बाउंटरी पर अप्सनम के बार बढ़िया शौटे समय फिल्डर है लेकिन बोल उनके पीछेगिरी और वन बाउंस बोल बाउंटरी के बाउंटरी के बाउंटरी चार रन और इसी के साथ में कनेया लाल की सोरी की हाप शेंचूरी पूरी और 27 गेंदों पर उन्होंने ये 50 रन बनाए बढ़िया बैटिंग वैल प्लेड कनेया लाल की सोरी वाट ग्रेट इनिंग लेक्ष्टम के बाहर वाइड बॉल और कुल मिलाकर स्कोर इस सब्सक्राइब पहुंचा है चप पैंसाट रन 65 और 6 टेम वी स्वामित्री बहुत ही बैटिंग तीन शिक्स लगा है उन्होंने अपने इस पारी के दर्मियान और करीब करीब चार बाउंटरी भी ओ एक बापिर एक बापिर बढ़िया स्वाट और यस यहां पर यह बोल जिस प्रकार फिल्डर का इसार आया है बोल सीधे बाउंटरी के बार जबर दर्मियान शॉट सामदार 6 तो रन बन नहीं रहे रनों की बारिस हो रही है अले याल कि तरी बहुत ही मजबूत इस्तिति में कि अच्वाट बॉल खेल दिया स्वाल एक दिसा में फिल्डर हलाकि कोई मौजूद नहीं है स्वाल एक बाउंटरी पर लेकिन स्वाट मेडिकेट फिल्डर ने आकर गेन को फिल्ड किया और इस बीच एक रन अच्छी पार्टनस्टिप इस समय चल रही है करने लाल कि सोरी और वीकु सिंग जी परमार के बीच में लेकिन वीकु सिंग जी तीन गेंदों पर एक रन बनाकर नटाओं लेकिन अच्छा साथ देते हुए इस समय करने लाल कि सोरी गा यह बहुत ही लंबी मजबुत साजिधारी स्क्वैले की दिसा में खेलने का प्रयास इस समय बीकु सिंग जी के द्वारा लेकिन गेंद थोड़ा रूप कर आई और कुल मिलाकर साथ ओवर के बाद 72 रन छे विकेट के नुकसान पर टीम विस्वामित्री मजबुत स्थिति में और अभी भी तीन ओवर बाकी है और जिस प्रकार बैटिंग कर रहे हैं इस समय कने यह लाल कि सोरी ऐसा लग रहा है कि सो रन आराम से हो जाएंगे टीम विस् पाविस तेविस सीजन वन का आप स्पोर्ट्स ओठोली अफ गुजरात की यूट्यूब चैनल पर लाइव एक्सन का आनंद उठा रहे हैं आप सभी का जेस पड़ेल क्रिकेट क्राउंड गोबा कोबा गांधी नगर से स्वागते बहुत ही बैतरी यह मैदान हरा बरा मैद मैदान के चारों और हर्याली और चका चोंद रोशनी से जगमा गयता हुआ यह खुबसूरत मैदान और क्रिकेट का आगाज हुआ है नदियों के नाम दिये गए हैं टीमों को गुजरात की पावन पवित्र नदियों के नाम से जुड़ा हुआ सभी टीमों का नाम इस स्वाणेम गुजरात MLA क्रिकेट लीग दोजार बावीस तेविस में कि अद्धान बाट यए पूंचा सोठावा में खेला है अफोर उत्र में खुच जाते हुए कोशिस की लेकिन थोड़ा दूर थे गेंज से इस समय गेंद बाद चेतन्य सी जाला कोशिस तो कीती कोशिस करनी भी चाहिए कि का जाता है कि कोशिस करनी वाले की कभी हार नहीं आपकी कोशिस कभी ने कभी जीवर में आपको सफल्दत दिलाती है आपको अपनी मंजील तक अपने मुकाम तक लेकर जाती है तो अच्छा प्रयास चेतन ने स्री जाला के द्वारा अच्छी बॉली सब्सक्राइब और आज के दिन के चैंपियन चैंपियन भिकुसी जी देखिए पहली बॉल से अभी तक बर करार पीच पे खड़े हुए है और यह लगा च्छगा अब बैट और का पॉल का संगम हो गया है भिकुसींग जी का मैं अब दो में तो भिकुजी है अच्छी है ओव लगा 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 तो खुल मिला करतीयतर रंचे विकेट के नुक्सान पर टीम विस्वाम में तिरिकास को अच्छा साथ निबाते हुए का अच्छी पाटनर्सिप इस समय चल रही है इन दोनों की बीच में आट ओवर की बात संजे भाई एक नवो इतियास लखवाणनों आजे निरधार करेलो पनकनेफिशोंरीये धीरे-धीरे martyr खुलत शिंटियों Cry Town एक चोगान चगा पढ़िया और भीकु जी दोड़ता रहा है और टीम विश्व मित्री अवे एक नवो रेकोड बनावा गई डबल आकडा नी बन ले ट्रिपल आकडा तरफ पहुची गई इस समय करेक्ट ने कर पाए खेलना चाहते थे लौगान के ओपर से रन के लिए दोड़े थे इस समय नौन स्टैकर बने बाद लेकिन करने हलाल की सुरी ने मना किया इब भीकु से कि आप मेरे साथ में रहो हम पूरे दस ओवर खेल कर यह वापस जाएंगे लेक्ष्टम पर इकेन बढ़िया स्टैस समय से गेन को खेल दिया पाएंड लेकिन समय फिल्डर वापर महजूद रन का प्रयास नहीं कोशिस नहीं बढ़िया फिल्डिंग अच्छा थ्रो विकेट कीपर के पास यह नवा ओवर चल रहा है इसके बाद में एक ओवर का खेल बागी तीयत्तर पर छे साथ पर था छे का आकड़ा लेकिन उसके बाद बहुत ही बढ़िया साजिदारी समय इन दोनों बल्ले बाजू की बीच में रंडेट चल रहा है नो के अंदर कि अमिद बैठाकर फिला लगेंदाजी में राइटाम ओर दिकेट पहले खेल गए थे गेंचरी पर लगे इस समय अमिद बैठाकर की बात करें तो एक पॉइंट तीन ओवर में सिर्फ दो ही रन दिये और दो विकेट लिए तो बहुत ही बढ़िया स्पेल चल रहा है अमिद भाई का अच्छी बोलिंग ग्रेट बोलि लाइन और लेंग को मेंटेन रखा है बले बाज को कोई आजादी नहीं दे रहे है कोई रूम का मौका नहीं दे रहे हैं समय अमिद बैठाकर का अच्छा स्पेल चल रहा है इकोनों में भी बहुत बहतर और ये बढ़िया शाट इस समय हवाबे खेला है और फिल्डर ने कोशिश की लेकिन इस समय बोल सीधे बाउंडरी के बार और एक और सांदार सिक्स इसमय कनाई अलाल की सोरी के द्वारा गगन चुम्बी शॉट डीप बैपर स्क्वेलिक बाउंडरी के उपर से सिक्स सेवन्टी नाइन पो सिक्स देख सकते हैं आप सर सट रन पर पहुंचे 36 गेंदू का सामना किया 190 के करीब का स्ट्राइक रेट कने या लाल की सोरी गा नीची गेंथी समय कनेक नहीं कर पाई दिखना है बोल और बैट के बीच में संपर्क हुआ है नहीं जी हां बैट का अंद्रूनी के नवा और नो ओवर के बाद असी रन छे विकेट टीम वी स्वामित्री ति ये अक्री ओवर का केल और इस समय से गेंग को खेल दिया हुआ में फिल्डर काफी वाइड और अच्छी फिल्डिंग बहुत ही बढ़िया पिल्डिंग इस समय को अ करीवी माठा बाउंट्री लाइन पर ऑफिर रण को प्रयास नहीं कोई चेस्टा नहीं दो लगाता डॉट्ड़ और वोल् कि इस्वर्भाइपटेल फिलाल है गेंदा जी मैं इस इनीं का आखरी ओवर लेकर केपिडल सीडी एंड से कने यलाल की सुरी अश्ट्राइक पर उचा सोट हवा में खेला है फिल्डर बॉल के नीचे और यस ओ बहुत ही बढ़िया प्रयास इस दम है वेल डान बहुत ही बहुत ही बहुत ही इन कोशिस एक दो तीन एटेम में भी हिम्मत नहीं लेकिन आखरी मुमेंट पर गेंसे निग साथ दिया एक रण लेने में काम्याब कनेयल अलकी जोरी पहुंचे उनतर पर भी कुछी परवाद पर एक बाफेद तीन गेंदे बाकी नेक्स टम के बार एक गेंद जाने दिया बीकु सिंग जी ने जानते थे कि बिना मेहनत के एक रण मिल रहा है तो भला क्यों हाथ से जाने दे इस समय गेंद को लिव करना चाते थे गेंद से बचना चाते थे लेकिन ये फुल टॉस बॉल सीधे जाकर लगे इस टम पर और भीकु सिंग जी परमार बच ने गए लेकिन बच नहीं पाए क्लीन बोल्ड और वापस जाते हुए डगाउट के ओर लेकिन बीकु सिंग जी परमार के लिए जोड़दार तालिया इसके बजनी चाहिए क्योंकि साथ रन पर छे विकेट कि रेते उसके बावजूद उन्होंने कने लाल किसोरी का बहुत लंबे समय तक साथ दिया और मजबूत साजेदारी में अच्छा योगदान दिया वेल प्लेट अच्छा समय व्यतित किया कने लाल किसोरी के साथ वेल प्लेट वीकुशिंग जी परमार बहुत ही बढ़िया आपने साथ दिया कठीन परस्थिती में से आपने अपने टीम को अच्छी स्थिती में पहुंचाया 82 परसाथ टीम विश्वा मित्री की इनिंग की अभी भी दो गेंदे बाकी टाउस जीता पहले बलेबाजी करने का फैसला किया साथ रन पर गिरेते छे चोटी के बलेबाच और इसके बाद में कनेलाल किसोरे ने क्या घजब की गेंदबाजी की बलेबाजी की और अपने टीम को एक मजबूत इस्तिती में पहुंचाया और फिलाल बलेबाजी के लिए आये समय घजरात राजे के मान्य ग्रह मंत्री खेलकुद मंत्री स्री हर्स संग्वी साब स्ट्राइक पर और इस ट्यूनामेंट के प्रारम होने के पहले भरपूर प्रयास उन्होंने बहुर भरपूर प्रक्टिस भी की थी और बहुत ही और इसे गेंट को खिल दिया ऑफ सैट पर और एक रन के साथ इनिंग की सिरुवात हर से संग्वी सरकी और जी हाँ इसली के साथ यहां पर टीम विश्वा मित्री की इनिंग समाव और अगर दस ओवर में टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजीं करते हुए तीरा सी रन बनाए टीम विश्वा मित्री ने और टीम बनास को जीतने के लिए चाहिए चौरा सी रन तीरा थ मी कीतिने के संहुतकता सी रन बनाए बनाए जीतने के बनाए लालिए घर चाहिए सक.प Потом जीए यहां लागर बनाए, थागरा सी रन बनाए, करते हुआ है, और tyre श्ते के एवर में लिएा बनाए रρι दुम्वरीन के साथ ख़र्लूम्या तету है प्लागरुम्या आग झालो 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 यह अपयों कि अ लहाँ झाले अधू है अब चुक्षप जो रहा हुआ है अघर हुआ है क्या अधुक्ति ऑा चक्षप-खद्चे यद अब गधंश्च अधुप च्छ्छ़क इसे रहा है झाल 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 तो एक बाफिर स्वागत आप सभी का जैस पडिल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर से सोर्णेम गुजरात एमें किट लीग दोजार बावीश देवी सीजन वन और यह पहला मुकाबला तो टेम विश्वा मित्री और टेम बनास के वीश्वा में चल रहा है टेम विश्वा मित्रीक कप्तार ने टौजीता पहले बैटिंग करते हुए अपने निजारी दस ओवर में साथ विकेट के नुकसान पर तीरा सी रन बनाए और टीम बनास को चौरा सी रन चाहिए आठ दसमलो चार की और सच से स्वानिम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग 2022-23 में जीत के साथ सुरुआत करने के लिए तो तीरा सी रनों में अगर बात करें तो टीम विस्वामित्री के लिए सिरी कने अलाल किसोरी ने 40 गेंदों पर 69 रन बनाए चार छे शिक्स और छे बाउंटी लगए थी 172 के स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने बैटिंग की और अपने टीम को जहां पर 7 रन पर 6 विकेट गिरे थे उसके बाद अच्छी स्थिती में पहुंचाया और एक सम्मान जनक टोडल बनाने में काम्याब टेम वी स्वामित्री और 84 रन चाहिए 10 ओवर में 8.4 की ओसत से इस मैच को जीतने के लिए स्वाणिम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग सीजन वन में जीत के साथ सुरुआत करने के लिए और गुजरात के इतियास में ये पहली बार विधायक मंतरी सब साथ में मिलकल खेल रहे हैं टी टेन क्रिकेट ये रातिर प्रकास क्रिकेट टूनामेंट इस खुब सुरत मैदान पर इस समय चल रहा है और एक बाप फिर आप सभी का स्वाणिम गुजरात एमेले क्रिकेट लीग सीजन वन में स्वागत है अभी नंदर ने गुड यूनिंग और वेलकम ओल उफ यू लेडिज जैनलमेन वे यू आर चेतन ने सी जाला और मयूर सी परमात पारी की सिरुवात करने के लिए टीम बनास की ओर से समय बीच मैदान पर और टेम विश्वामित्री की ओर से पहला ओवर लेकर संजय भाइब कोरडिया केपिटल सिटी एंड से एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है अभी नंदन है चेतन ने सी जाला स्ट्रैक पर और यह सॉट बॉल उपर खेल गए और विकेट कीपर ने कोशिस की गेंद के नीचे आने की और पहली बोल पर विकेट लपकने की लेकिन थोड़ा साथ दूर में से अस्ट्रैक पर इस बेच एक रन के साथ शुरुआत एक रन के साथ में रन बनाने का स्री गनेश टीम बना सकते यह सौट बॉल उपर खेल गए गुजरात की पावन पवित्र नदियों के साथ बहुत अच्छा लगता ह और इस बेच बढ़िया सौटेज सवेंस गैन को खेल दिया कवर एक्ष्टा कवर की बीच में से बोल जा रहे है बाउंडरी लाइन की और लेकिन बढ़िया फिल्डिंग इस समय बहुत ही सांदार फिल्डिंग थोड़ी भी गड़बरी होती तो बॉल पहुंच जाती यह पहला बोनस रण यह पहला अतिरिक्त रण टीम बनाश के लिए आठ दसमलों चार का और सथ रिक्वार रंडेट कठीन तो नहीं है पर एक बाप फिर यह लगातार दूसरा वाइड कुछ बिना कर चार रन बिना किसी नुक्सान के टीम बनाश का स्कोर स्पोर्ट्स ओत्रूडी अप गुजरात के यूट्यूब चैनल पर भी आप घर बेठे यहां जापर भी आपका मन्चा है आप स्वानिम गुजरात एमेले क्रिक्ट लीग सीजन वन के लाइव एक्षन का आनंद उठा सकते हैं सिर्प एक क्लिक कीजिए और एमेले इस समय चैतन नसी जाला के दौरा अंचा कांटेक्ट और रेंज में ये बोल इस समय चैतन नसी जाला की और उसे बेज दिया आउड़ यह जारी के मिडिकेट वाउंदर के ओपर से सांदार सेक्स पर आपन तो जहां पर रिक्वार रेंडर्ड थाइड चाहिए था आट पो पर शुरुआत हो चुकी है ग्यारा रन इस एक अच्छे रन के साथ बिना किसी नुक्सान के टीम बनास्का और जल्दी खेल गयते इस तो मैं बैट का बाहरी किनारा बोल थोड़ा सा रुक कराई थी लेकिन एक ओवर के बाद टीम बनास्का स्कोर ग्यारा रन बिना किसी नुक्सान के बहुत ही बढ़िया सुरुआत तो जहां पर आवसकता थी आट पॉइंट चार की लेकिन यहां पर तो सुरुआत हो चुकी है पहले ओवर में ही ग्यारा रन बन बन चुके हैं जब दस सुरुआत अच्छा रिपलाई टीम बनास्के द्वारा तो मैं उर्भाई की सोरी फिला लगें बाज और इस बॉल को खिलते हैं स्क्वार लेकिन साब हैं बॉल बाउंट्री के पास रोकने में इस समय काम्याब नहीं रहें और खुद यह स्पॉर्ट्स मिन स्पिरिट इसे खेत कहते हैं खेल भाउना और इसे कहते हैं अब बेस्ट एक्जामपल ऑप स्पिरिट यह देखी रीपले में फिल्डर स्क्वार पर थे बॉल को रोका लेकिन उन्हें खुद कहा लेकिन की बॉल बाउंट्री के बार गई है जी आई यह देखी रीपले में एक बाप फिर यह संकेत आया एंपार की और की जी बाउंट स्पिरिट इसे जेंटलमें गेम जेंटलमें सिग्नल और एक बाप के लिपले आप देख सकते थे कि खेल भावना की दाद दनियों की स्क्वेल एक फिल्डर की कि अच्छा सौट कि मेड विगेट की दिशाब में खेला कि फिल्डर वहां पर मौझे ओद इस बेच है एक रन का इज़ाफा जब दस शिरुवात कि सोला रन बन चुके बिना किसी नुक्सान के टीम बनास अभी भी और सट रन चाहिए एक कावन के इंदों पर कि दीरे से पुष के आप सैट पर फोलो त्रू में कुछ जाते हुए इस समय गेंद बाद जब अच्छा फोलो त्रू कोशी स्की डाइरेक्ट त्रो करनेगी लेकिन बैक अच्छा था इसलिए अतिरिक तरण नहीं मिला कि आप स्टम के बहुत जादा बाहर अच्छा लिव किया इस समय चेतन जिसी जाला जानते थे गेंद काफी दूरें निश्ची तोर पर बिना मैनत के एक रण मिल रहा है एक अतिरिक तो बोल भी मिलेगी अच्छी सोच इस समय अच्छा कंबेक वाइड के बाद अंदर की ओर बोल आती हुई उच्छाल भी काफी बैदर था और बड़िया लाइन अच्छी वापसी बहुत ही जल्दी इस सिगेंद को धीरे से मोल दिया आपसाइड पर फिल्डर है मिलेगा एक रण अच्छी रणिंग बिटिन दुके एक रण चेतन एसी जाला के लिए कुल मिलाकर दो ओवर के बाद टीम बनास का स्कोर पहुंचा है 19 रण नव दसमलों पांच का उसत नव गेंद पर चौदर न बना का नट आउट इस समय चेतन एसी जाला और मयोशी परमार दो रण पर नट आउट इस समय नौन स्टैकर रण पर संजेबै कोरडिया फिला लेके इंदाजी में और ये लाइन कुछ ठीक नहीं लेक्स्टम के बार एके दुवाइट की रूप में एक बोनस रन क्या गजब की सिरुवात की है चौरा सी रनों के जवाब में टीम बनासने एक बाप फिर ये बैक टुबैक लेक्स्टम के बार एकें वाइट बॉल हाला कि ये सभी प्लेयर से रिग्यूर खेलते नहीं है लेकिन इनका जजबा देखिए कि आज अपने व्यस्त सिड्यूल के बावजूद हो यहाँ पर इस प्रकार का आगास कर चुके हैं पहली इनिंग में अच्छी बैटिंग इस इनिंग में भी अच्छी बैटिंग हो र सब्सक्राइब गुजरात एमेले क्रिकेट लिएक सीजन वन की अच्छा सौट यह बढ़िया फिल्डिंग भले गेन फिल्डर से दूर गई है लेकिन उनका एफट देखिए कि इतना बल्लेबास के करीब इतना तेज सौट उसके बावजूद उन्होंने बोल की गति को कम क किया बस यही परियाप्ट है यही बात दील जीत लेती है सभी क्रिकेट प्रेमी दर्शों को की अच्छा सौट यह देखे कितना बढ़िया कॉंटेक मिड़ाप की दिशा में खेला और बॉल इसे में बाउंट्री लाइन के बार चार रन के लिए बढ़िया कॉंटेक अच्छा कनेक्शन और चार रन तो पहली बाउंट्री में उर्शी परमार के द्वारा में उर्शी पहुंचे छे पर 26 बिराकुषी नुक्सान के टीम बनास 15 पर चेतन निसी जाला नों स्टैकरें पर अटाउट अच्छी साजिदारी बनास के लिए अच्छी सुर्वात भी आप समके बाद बल्ले का बाहरी किनारा भागे ने साथ दिया विकेट कीपर पकड़ नहीं पाए अन्यता कॉट्ट ब्याइन की रूप में यह पहली विकेट गिर जाती लेकिन यहां पर तो कुल मिलाकर तीन ओवर के बाद असकोर 26 रन बिना किसी नुक्सान के टीम बनास अब साथ ओवर यानिके बैल इस गेंदों पर चाहिए अठावन रन और बैल इस गेंदों पर अठावन रन काम तो कठी नहीं है लेकिन कब किस टीम से इस मैच की अगर हम बात करें तो होनी अन्होनी हो जाए क्योंकि साथ रन पर जब 6 विकेट गिरे थे किसी ने सोचा भी नहीं होता सोचा भी नहीं था कि टीम विश्वा में तरी 83 रन तक पहुंच जाएगी तो मैच में कभी भी कुछ भी संभव है होनी अन्होनी यह लोग प्रियता की निसानी मरियादीत ओवर्स के क्रिकेट की कि एक रन इस समय बैक्वाड स्क्वेल एक पर फिल्डर एक तालिस सगेंदों पर 57 रन चाहिए अब भी टीम बनाज को इस मैज को जीतने के लिए अच्छा सौट हवाँ में केला है देखना केज होगा या नहीं फिल्डर हाला की कोई भी नीते बोल के आस पास और इस बीच मेरा तो सिर्फ एक रन अच्छे फिल्डिंग मयूर्शी परमार साथ पर नट आउट अच्छा सौट एस समय चेतने सी जाला के द्वारा डीप वाइड इस मेड्विगेट पर फिल्डर अच्छी फिल्डिंग बल्या थ्रो एक रन इस बीच 29 रन बन चुके हैं 55 रन चाहिए 49 गेंदो पर 55 रिक्वार फ्रों 39 यह उप्सम के बहुत ज़्यादा बाहर गेंड विगेट कीपर के द्वारा प्रयास स्टंप आउट करने का अपील हुई है जोरदार वो देखें रिक्षन विगेट कीपर का ओ या ओ तीसरे अमपार की मांग कर रहे है हलागि जो काम ओन फिल्ड एमपार का होना चाहिए वहाँ पर विगेट कीपर इसारा करते हुए कम सकम तीसरे एमपार की मदद तो लीजिए सही एमपार लेकिन बले बाज अपने घर में स अच्छी बॉल यह अंदर क्यों रहाई ज्यादा उच्छाल भीने इस गेंड में इस मैच के बाद दूसरा मैच होगा स्वनेम गुजरात एम एले क्रिकेट लिग सीजिन वन का टीम तापी और टीम भादर की बीच में लेकिन काफी सुजबुज एक अगरता आत्मे स्वास और सयम के साथ बल्ले बाजी कर रहे हैं इस समय चेतनने सी जाला और मयूर सी परमार सिंगल डबल भी ले रहे हैं बड़े-बड़े शॉट भी लगा रहे हैं और बीच-बीच में तिरिक तरन आते हुए लेकिन यह बह बहुती बैतरिन टाइमिंग कवर पॉइंट की जिसा में खेला कोई भी फिडर वहां पर महजूद नहीं और बाउंडर के बार चार रन बहुती खुपसी रच शॉट दरसनी शॉट और इस शॉट को आप जितनी बार रीपले में देखे बार बार आपका मन करेगा एक बार नहीं कई बार यह देखे रीपले में कितना बढ़िया सॉट और कितना बैडिया रूम भी मिलाए समय बैतरिन स्क्वेर काट और चार रन तो चार ओवर के बाद स्कोर 35 रन बिना किसी नुक्सान के टीम बना स्का स्कोर 36 गेंदर पर उन्चा स्रन चाहिए 49 रिक्वाप्रम 36 तो फिला लगेंद बाजी में आ रहे हैं जेस पटेल क्रिगर ग्राउंड कोबा गांधी नगर के ओनर इस खुप सुरत मैदान के मालिक जेंदी भाई पटेल खुद हाथ आजमाते हुए राइट हाम ओर दीकेट प्रेक्टिस में देखा था बहुत बैतरीन बॉलिंग की थी लेकिन फिला लिए समय इस पहली बोल को खेल दिया स्क्वाइले के ओपर से और बहुती सांदार सिक्स मयूर सी परमार के द्वारा और मयूर सी पहुंचर डबल फिगर में चाउदा पर ये देखे रीपले में एक बापेर लेक्स टम परेकेन छोटी बोल बढ़िया स्वाट मयूर सी परमार के द्वारा और ये सांदार सिक्स चेंज ओपेस बहुत बढ़िया वापसी जेहन दिवाई के द्वारा कमबेक के अच्छा स्लोवर डिलेवरी बहुती जल्दी लाइन को भी और गति को भी चेंज किया इसमें जेहन दिवाई पड़िल ने काफी लोग प्रिये मैदान जेस पड़िल क्रिकेट ग्राउंड और इसमें हवा में खेला है फोलो थ्रू में खुद कोड़न बॉल के लिए जा रहे थे इसमें लेकिन बहुत दूर थी एकेंज जेहन दिवाई पड़िल से 22 रन बिना किसी नुक्सान के टीम बनास का स्कोर अच्छा सॉट और वन बाउंस के बाद बोल बाउंडरी के बार चार रन के लिए तो चौरा सी रनों के जवाब में बहुत ही बड़िया सुरुआत हो चुकिए टीम बनास की अलिस रन पर पहुँचा है कारवा टीम बनास का 32 सिगेंदों पर चाहिए 38 रन तो ये आपस्टम के बहुत ज़्यादा बाहर वाइड बॉल तो इस समय लेक्स्टम के बार गेंद वाइड बॉल अड़तालिस बिना किसी नुक्सान के अच्छी स्थिती में इस समय टीम बनास इस से गेंद को खिल दिया आफ साइट पर फिल्डर सरकल के अंदर बोल को रुखने में काम्याब कोई रन नहीं डॉट बॉल अभी भी एक बॉल बाके इस पांच वे ओवर की ओ लेक्स्टम के बाहर वाइड बॉल एक बाफेर इस समय चेतन निसी जाला अस्ट्राइक पर सत्र गेंदो पर पचीस रन बना का नट आउट यह सॉट बॉल लेक्स डंपर स्क्वार लेक्स की दिसा में खेला बढ़िया फिल देंगे इस समय और एक रन सिर्फ और इस एक रन के साथ में टीम बना उसके पचास रन पूरे पांच ओवर के बाद पचास रन दस का रंडेट चल रहा है और अभी भी पांच ओवर का खेल बाकी और पांच ओवर के तीस गेंजर पर चौपीस रन चाहिए टीम बना के लिए जीत के साथ सुर्वास करने के लिए झाले हूं ओवर के लिए ऱम बना के साथ सुर्वा है और और के लिए निए पॉर्ट सुर्वास करने के साथ स Programm Size कि राजी इंद्रेशी राठ्वा फिलाल गेंद बाजी में अच्छी फिल्डिंग बहुत ही बढ़िया स्टॉप किया इस से गेंद को और कम से कम बात करें तो तीन रन बचा है अपने टीम के लिए कि थोड़ी भी गड़बड़ी होती तो बॉल पहुंच जाती बाउंडर के बाहर लेक्स टम के बार जाते हुए गेंद वाइट बॉल नीमित तोर पर आते हुए अतिरिक्त रन 53 पोनो लोस अथाइस गेंद पर चाहिए कतीस रन रन और बोल में अब ज्यादा अंतर नहीं है बिल्कुल बराबरी पर है ये मामला रन और बोल का इसलिए कोई दबाव नहीं होगा टीम बरास पर और इस बेच एक और अतिरिक्त रन वाइड के रूप में झाल तो खिलाल बढ़िया शॉट और सांदार सेक्स से समय चेतन ने सी जला इस शिक्स के साथ पहुंचे तीस रन बनाकर नोटाउट और टीम बनास एक सट पर पहुंचा है इस समय बिना किसी नुकसान के तो बिल्कुल मजबूत स्थिति में टीम बनास इस समय पर अच्छा सॉट और ये बॉल एक बाप फिर अपने ठीकाने पर और ये सांदार सेक्स इस ओवर में एक और बैक टुबैक दूसरा शेक्स सट शट बिना किसी नुकसान के 26 गेंदो पर चाहिए 17 रन और टीम बनास जीत की कगार पर जीत के दरवाजे पर राउंड दे विकेट इस समय राजे इंदर सी राठवा और इस से गेंद को खिल दिया ओन सैट पर फिल्डर वहां पर मौजूद यह आखरी बोल इस च्छटे ओवर का 25 गेंदो पर 16 रन अभी भी चाहिए टीम बनास को इस मैच को जीतने के लिए इस से गेंद को किल दिया ओन सैट पर सौट मेड़ुकेट की दिशा में फिल्डर काफी डेप काफी वाइड और एक रन का इजाफा और कुल बिलाकर छे ओवर की बाद अस्कोर इस समय पहुंचा है उनतर रन 69 पो नन टीम बनास को बाईश केंदो पर 40 रन बनाकर नट आउट चेतन निसी जाला और चाओद गेंदो पर 17 रन बनाकर नट आउट इस समय पहुंचा है मयूरशी परवार 17 रनों पर नट आउट और इस गेंदो खेल दिया ओन सैट पर और लग रहा है कि वन बाउंस जी हाँ बाउंटरी के बाहर चार रन मयूरबाय किशोरी फिला लग गेंदबाजी में सात्वा ओवर लेकर रिसिरिंग का अब 23 गेंदो पर 11 रन की आउट सकता तो बहुत ही जबद्द सिरुवात इस स्वहनेम गुजरा तेमेले क्रिकेट लीग सीजन वन की और इसके बाद का दूसरा मुकाबला टीम थापी औ होगा कर दूसरे रन के लिए जा रहे समय और जी हां बढ़िया रणिंग बिडियों देखेट और पहले मैच में ही इतना कॉन्फिडेंस इन दोन बलेबाजु के सौट के अगरम बात करें और सौट सिलेक्शन बहुत ही ला जवाब लेकिन आज कने अलाल किसोरे ने भी दिल खुश कर दिया था सबी दर्सकों का 6-6, 6 बाउंटी लगाई थी उन्होंने साथ रन पर 6 विकेट गिरे थे और उस अंडर प्रेसर की स्थिति में क्या गजब का टेमप्रामेंट दिखाया था कने अलाल किसोरी ने 14-13 तक पहुंचा आपने टीम को और किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि क्या 50 को पार्क कर पाएगा नहीं लेकिन कब किस्मत जाग उठे ये कहना बहुत कठीन इस समय अलाकि टीम बनास जीत के काफी करीब आठन दूर तेविस पर मयूशी परमार इस समय नॉन स्टैकर रन पर नोट आउट और 40 रन पर चेतन इसी जाला अस्ट्रैक पर ओन सेट पर खेला है फिल्डर है काफी डीप एक रन इत्मिनन के साथ अब जीत के लिए चाहिए सिर्फ सात रन हलाकि आप सेंचुरी से काफी करीब है इस समय चेतन इसी जाला लेकिन करे तो क्या करे कोई मौका नहीं है विसे इस महनुबो की उपस्तिती में चल रहा है ये रातिर प्रकास स्वाणिम गुजरात MLA क्रिकेट लीग सीजन वन आपकी उपस्तिती प्रेणा दायक आपकी उपस्तिती और सीधवाद के समान उत्सा बढ़ाती हुई सभी प्लेयर्स का आप सभी महनुबो का स्वागत है अभिनंदने जेस पटेल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधिनेगर का ये खुपसुरत दर्षिने मनमोग मन भावन साथी सुंदर मैदान इतियास रच दिया है हमारे गती सिल गुजरात ने कि पहली बार विदायक मंत्री साथ में खेल रहें क्रिकेट दीन बर होपी के काम लोगों के कल्यान कारी काम में लगातार निरंतर लगे रहते हैं और उसके बावजुद अपना कीमती समय निकाला औ और क्या होशला है क्या जजबा है क्या हिम्मत है क्या देलेरी है हमारे विदायकों की हमारे माननिय मंत्री स्रीयों की लेक्ष्टम के बार ये वाइट बॉल है इस तमए लेड़ल आप आप ऊप्ट हार बॉल लेख्टम कीमत्री समय डावरे क्या जब धना है बदिन वे विख्टम्हां कीमत्री समय लग देल एव रहते हैं विदायकों की ये दिए अच्छा एफ बोल को रोगने माका में आप और चाहरा ने समय है अब कुल मिलास की रहना किसी नुकसान के बास को अब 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 इस बैच में कि सभी विकेट साइस अलब और इसके बाद की बादर की बीच में अच्छा एक रन और स्कॉर लेवल हो चुका है स्कॉर बाबर अब इस बीच बाउंटी की रूप सिक्सक्राइब या सिंगल यह दिखना बहुत दिल क्या सब्सक्राइब कि अच्छा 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 इतना आसान हो नहीं है लेकिन चेतन निश्री जाला और मैयूर्शी परमार ने चीज़ा करका जो पॉपमेंस अपने प्राज़मिक मैच में अब चौद के दूपर चाहिए एक रन कदमक अस्माल ना चाहिए दिल लॉंग उनके उ लगाओ कि जो अच्छा के लिए सभी अंदर वो बड़ा शॉट लगना चाहिए वो सांधार जीत होनी चाहिए बड़े शॉट के साथ तो आठोवे के पाद तीरा सी रन बिन किसी नुक्सार के तो गेंदबाजी में समय कांथिलाल अमरुतिया और अब ग्यारा गेंदबाजी पर एक रन चाहिए इस समय यह डॉट बॉल कांथिलाल भाई की और से यह पहला पर उनका नौह ओवर इस इनिका चल रहा है राइट आम और दिकेट और इस समय टॉप एड लगा है फिल्डर काफी डीप और इसी के साथ दस विकेट से टीम बनास ने इस स्वानिम गुजरात एमेड क्रिकेट लीग सीजन वन में जीत के साथ में सुरुआत की बहुती बड़ी आपफेमेंस और चालीश रन पर नोट आउट रहे चेतन निसी जाला और तीस रन पर नोट आउट रहे मयूर्शी परमार और इस प्रकार दस विकेट से इस मैच को जीता हुआ टीम बनास कॉंगरिचिलेशन अभिनंदन वेल प्लेट दोनों टीम एक दूसरे को बढ़ाई देते हुई और यह स्पिरिट होने जीत की खुशी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं टीम टीम बनास ने स्वाणिम घुजरात एम एले क्रिकेट लीग में जीत के साथ सुरुआ की यह जोस यह उमंग यह उत्सा एक दूसरे को बढ़ाई देते हुए एक दूसरे को अभिनंदन देते हुए और यह जोस होना चाहिए हमेशा हर मैच में टूनामेंड के अंत्र तक तो एक बाद भी बढ़ाई टीम बनास को कॉंगरिचे लेशन और कम्लेश भाई इस मैच के हीरो प्लेयर आप दे मैच मैच कम्लेश भाई वह इसलिए है कि दो ओवर में उन्होंने 19 रंद दिये और तीन विकेट लिए इसलिए कम्लेश भाई मैण अप दूसरे कॉंग में होगा और जैसे ही वह मैस शुरूगा हम आप सभी को लिए चलेंगे जिस पडेल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर लेकिन वक्त हो चुकाए वापस तूडियो जाने का लाइव एक्षन के साथ हम एक बाप पिर जुड़ेंगे तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को दीजिये इजाज़त गुडबाई फ्रम अल अबस थेंक यह तुरी मच लेडिजेंगे अगरे अगरे झाल अबस तूड़ेंगे गुड़ें एक्षन के साथ हम एक लिए बाप लेकिन वक्त सर तूड़ेंगे दूड़ेंगे आया। झाल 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 यस thankful क्वार करना चाहते थे पॉइंट और कवर पॉइंट के बीच में से बैट का बाहरी किनारा एक रन मिला है तो कुल मिलाकर पीस रन इस तमें बिना किसी नुकसान के टीम तापी पंदरह रन चाहिए अच्छा सौट सौट मेडुकेट पर फिल्डर रन का कोई प्रयास अलाकि वापन नौन स्टैकर बले बाद देखा कि फिल्डर बॉल के काफी करीब है दिल्चस्क की ने दिखाई प्रेविंट भाई वापस अपने क्रीज में सही सलामत तेरा रन पर डाउट बड़ी आसोड़ा तीम तापी के लिए अब तब कोई विकेट नहीं गिरा है कि वाइट के रूप में एक बोनस रन थर्टी वन परन अब तीरादी सिगेंदों पर चाओदर रन चाहिए रिक्वार रेंडेट दो के अंदर करन्ट रेंडेट ग्यारा के करीब चल रहा है तो तीम तापी बिल्कुल मजबूत इस्तिती में और जीत के दर्वाजे पर दस्तक देता हूँ अपनी पहली जीत पर गेंदी खनेट नहीं करता है और हाला कि रन का भी कोई मौका नहीं इस समय डॉट बॉल तो कुल मिदा कर तीन ओवर के बाद 31 बिना कि सुनुक सान के टीम तापी अब 7 ओवर 42 गेंदों पर चाहिए 14 रन तो जेश भाई रादरिया फिलाई गेंदाजी में ये पहला ओर उनका तो बत्तीस रन बिना किसी नुक्सान के टीम तापी का टीन ओवर का खेल समाथ हुआ है जात ओवर अभी बाती 13 रन चाहिए 42 गेंदों पर जनक भाई 10 पर प्रविण भाई 13 रन पर नट आउट बहुत ही बड़िया बैटिंग तो लगातार वाइड के रान आते हुए टीम तापी का काम आसान कर रहा है ये मिश्टर एक्स्टा अब 12 रन चाहिए इस मैज को जीतने के लिए टीम तापी को अब कि बार स्क्राइर करने का प्रयास्ता गेंद के काफी करीब आये लेकिन बॉल और बैट की बीच में संपर्क नहीं हुआ जल्दी कुम गए इस समय इंतिजार नहीं किया था बोल बाद में आई और एक वा फिर इस समय ड़्ट वाल इस गेंद को खिल दिया ओन सैट पर वाइन डिक की जिसा में एक रन आज की दीन का और इस क्रिकेट प्रफिव की तका पीसरा मैच टीम सरस्वती और टीम इसके बाद आप सभी की जानकरी के लिए लेकर यह लाइव मैच इसमें अभी भी जीत से क्यारा रंदूर टीम तापी बिल्कुल एक सर्फा हो गया यह मैच कि परियाप्त ओवर है सभी विकेट सही सलामत टीम तापी के इस समय अच्छा सौत है यह लॉंग और की जिसा में खेला फिल्डर काफी डीप एक रन में लेगा आराम से और और 35 रन 35 पर टीम तापी 37 गेंदों पर 10 रन चाहिए इस ता ओवर की बात तरहें सिर्फ चार रन अब तक इस ओर में अच्छा ओवर चल रहा है लेकिन फिलाल इस गेंग को खेल दिया हुआ मैं मिटिकेट की जिसा में फोसी बहुत बढ़िया यहां पर एफर्ट किया केस लेने के लिए लेकिन आखरी मुवमेंट पर गेंसे निगाहेट गई तो कुल मिलाकर चाहिए 36 रन बिना किसी नुक्सान के टीम तापी और अब बाकिवजी 6 ओवर 36 गेंदों पर 9 रन चाहिए 9 रन रिक प्रम 36 14 रन पर नोट आउट प्रमिन भाई 12 रन पर नोट आउट जनक भाई अच्छी चुलवात इन दोनों उपनिंग बलेबास के द्वारा टीम तापी को अब 9 रन का इंतिजार पहली जीत हासिल करने के लिए इस पाणिम गुजरात MLA प्रिगेट टूनामेंट सीजन बवन में संजेशी आये हैं गेंदाजी में यह दूसरा ओवर संजेशी का हवा में खेलाया इस समय क्या केश होगा यह नहीं ओ नहीं समय है कि काफी देर तक बोल हवा में थी और नीचे आये लेकिन आखरी मुमेंट पर एक बाफी रिपल में देखिए आसार नहीं था यह केच पोसीज की और जी आच्छा है अफार्ट वैल ड़न तो स्वाणिम गुजरात एमेले क्रिकेट लिग सीजन वन की एक खास बात यह है कि यहां पर हर टीम में एक महिला खिलाड़ी खेलती है और वो वाइस कैप्टन होती है यह बहुत अच्छी बात है इस क्रिकेट पती उत्यकी मौका दिया जा रहा है महिला को भी और वी सम्मान के साथ वाइस कैप्टन की भूमिका में अच्छी बाउंटरी पर फिल्डर अच्छी फिल्डिंग और एक रन इस सब्सक्राइब खुल मिलाकर स्कूर पाच्वा उन चालिस रन थाड़ी नाइन पर नो लोस अब 31 गेंदों पर छे रन चाहिए अब छे रन के से बंते बाउंटरी के साथ या शिक्स के साथ या सिंगल डबल पांच ओवर के बाद उन चालिस थाड़ी नाइन पर नन तीम तापी अब पांच ओवर या जिए पीस गेंदों पर चाहिए छे रन और पंद्रा पर प्रेविंड बाई चाओदा पर जनक बाई नोट आउट बिल्कुल एक तरफा हो गया यह मैच अगला मैच खेला जाएगा टीम सरस्वति और टीम से तुरिंजे की बीच में कि तीसरा मैच होगा अंतिम मैच होगा तोनिम गुज्रा एमेले क्रिकेट लीग सीजन वर्ट का आज के पहले दिन का तो विनिंग सॉट पाउंट्री शिक्स के साथ लगा कर मैच को जीतना चाहेंगे दोनों बल्लेबाच परियाप तो ओवर से परियाप तो विकेट है अच्छी पॉल इस समय मुर्गेश भाई गेंच बाजी में यह पहला ओवर है मुर्गेश भाई का केपिटल तुरी एंड से और च्छटा ओवर इस इनिंग अपिस को यह एल बीडिव लेगी कि अच्छी पॉल इस अच्छी पॉल इस पॉल इस बीडिया जाएंगे तो अब इस शब्विस गेंदों पर छे रंच यह टीम तापिको इस मैश को जीतने के लिए यह फिल्टा फॉल के वाईडर बाउंडर के बाहर चार रन के लिए बढ़ी है शौट इस अब तो जनक भाई के द्वारा कलेओ का चास्तेमाल इस पॉल इक बाउंडर के बाहर चार रन और अप्र पाचीस गेंदों पर दो रन जीतने के लिए इस स्केंट को चलते हैं वाड़ी स्टार्ट मेंने की सामें और बॉल बाउंटी लाइन के पास में रोकने में काम्याब इस समय बढ़िया फिल्डिंग लेकिन एक रन पूरा किया है और स्कोर लेवल स्कोर लेवल शिक्स ओवर्स गॉल एड़ फोर दिपोपनो लॉस टीम तापी कि एक रन चाहिए अब चार ओवर यानिके चोवीज के इंदों पर पंदर रन पर नट आउट प्रेमिन भाई जनक भाई बैतरी इन बैटिंग करते हुए दो बाउंटरी की मदद से उन्नीस रन पर नट आउट और टीम तापी एक रन दूर जीत से एक रन दूर सेलिब्रे और यह काम किया इस वाइट ने और इसी के साथ इस मैच को दस विकेट से जीता हुआ टीम तापी कंगरीचिलेशन दस विकेट से बहुत सांधर जीत वेल प्लेट टीम तापी कंगरीचिलेशन कि अपर कि अग्यूत है को यह वाव को कि थैक्यू टैटिस यह अर इस मेच के मैन अफध प्लेयर अफ देच करते है क्या प्रजेटरिजन पिकरते हैं कि आप प्रजेटर्ट अरिया के पास मैं जनद बाई प्रेजेंटेशन एरिया के पास में आप पहुँचे हमारे मैंद बैच प्लेयर टीम तापी के जनक भाई यूर ही रख दुमैच प्लीज कम एर अप्रेजेंटेशन एरिया जनक भाई प्लीज थेंक यू डीजे है we are going for the presentation ceremony or man of the match okay no music more DJ thank you त्री जनक भाई से हम विनेंटी करते हैं कि मैंनद मेंच का एवोड लेने के आप पादा रहें थेंक यू डीजे डीजे थेंक यू हम इनाम वित्रन के लिए जा रहे हैं और अमर साथ उपस्तित मैच का एवोड देने के लिए श्री जग्दीश भाई मकवना साब आपका स्वागत है वेल्कम और जनक भाई प्लीज कम एंड कलेक्ट यू मैडम मैच होड़ फिछ जग्दीश भाई मकवना सर जनक भाई उनीश रंबनाए और एक विकेट और अव्ड़ परफुमेंस कंगरिशन जनक भाई वैल प्लेट कंगरिशन तीम तापी कंगरिशन जनक भाई इस मैडब बैच के लिए झाल प्लेट के लिए कर दो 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 कर कि अचता हूडाए हूग। कर दो पीसरा मैच टीम सरस्वती और टीम से तुरुजी की बीच में खेला जाएगा टीम से तुरुजी की कप्तान ने टाउ जीता और पहले बैटिंग करने का फैसला किया है कुछी देर में लाइव एक्षिन के आप सभी को लिए चलेंगे जेस पडेल क्रिकेट ग्राउंड कोबा गांधी नगर लेकिन वापस चलते स्टूडियो धन्यवाद अजया है झाल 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 मेच पुरा हो गया है, झाल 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 के साथ इनिंग झाल पारी की सुरात होगी अप सभी को लेचे जैंगे जैस्पनिल क्रिकट गरांड कोबा गांदीन गर एक बाव फिर लाइव एक्सन के साथ लेकिन वापस चलते स्टूडियो धन्यवाद हमार साथ जुदने के लिए आप सभी का थैंक यू गीष्टनी मेर से हमार यू इया इस पर दियाने मेर को अ कि वापस्टने के वापस्टने के लिए टिया हमार कि उवाद हमार catching झाल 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 आल झाल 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 झाल